नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, बिहार पुलिस कांस्टेबल 2020 का सेकंड शिफ्ट का जो है आपका जो है सारे सवाल को मैं डिस्कस कर रहा हूँ। तो ये आपका जो है पार्ट टू है, मैंने पार्ट टू अपलोड कर दिया है, तो पार्ट टू को हम लोग डिस्कस करेंगे। पार्ट वन में जो है इकतीस तक मैं करवा चुका हूँ, तो मैं पार्ट टू में इकतीस से आगे करूँगा। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो पहले चैनल पर वीडियो को सर्च करके पार्ट वन देख लीजिए, उसके बाद आप जो है पार्ट टू देख लीजिएगा, या फिर आप पार्ट टू देख लीजिए फिर आप पार्ट वन देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो ये रहा आपका सवाल नंबर बत्तीस। सवाल नंबर बत्तीस में पूछा गया है कि आपका transform the following sentence into interrogative sentence from the option that follow. Nobody believes in liar, यानी आपका जो लायर में कोई बिलीव नहीं करता है, तो इसका जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी कि क्वेश्चन मार्क्स में बनाना है, तो who believes in liar, liar में कौन बिलीव करता है, इस ये आपका जो हो गया, यानी कि कोई बिलीव नहीं करता है, ये आपका जो हो गया बत्तीस का ऑप्शन नंबर बी सही है। यदि आपने बी चूज़ किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देख लीजिए, S I unit of weight यानी भार का एस आई मात्रक क्या है, तो मास यदि रहता यानी कि द्रव्यमान, तब उसका जो है मा किलोग्राम हो जाता है एसआई यूनिट, लेकिन यहाँ पर भार दिया हुआ है तो यानी वेट दिया हुआ है, तो वेट बराबर होता है मास गुने जी से गुना कर देते हैं, तो ये आपका जो हो जाता है फोर्स कहलाता है, तो ये आपका एसआई यूनिट न्यूटन हो जाएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी है। यदि आपने ऑप्शन नंबर सी चूज़ किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए चौंतीस नंबर सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो चौंतीस नंबर सवाल है, राम तंजू पै गुरु न बिसाऊं, गुरु के पास हरि को न निहाऊं। इस सवाल का जो है आपका जवाब हम नहीं ढूंढ पाए हैं, तो आप जो है गूगल सर्च पे या फिर किसी कहीं और तरीके से इस सवाल का जो है आप आंसर ढूंढ सकते हैं। ये आपका जो है चौंतीस नंबर सवाल है। पैंतीस नंबर सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा चित्र लियोनार्डो दा विंची द्वारा बनाया गया है? तो लियोनार्डो दा विंची द्वारा बनाया गया फेमस चित्र है मोनालिसा का। ऑप्शन नंबर बी पैंतीस नंबर सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। यदि आपने ऑप्शन नंबर बी चूज़ किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो अगला सवाल है, निम्न लास्की के विचार से संप्रभुत संप्रभुता है, यानी आपको बताना है the view in the view of Laski sovereignty is. तो सैंतीस नंबर सवाल का जो है अभी मैं आंसर नहीं ढूंढ पाया हूँ, तो सैंतीस नंबर सवाल का आप आंसर ढूंढ सकते हैं। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। ये एक वास्तविक फलन F X X X square, इसको आपको जो है बताना है कि कंटिन्यूअस है कि नहीं, तो ये आपका जो है प्रत्येक बिंदु पर कंटिन्यूअस है। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है बिल्कुल सही जवाब है। इसका यदि आप ग्राफ खींचिएगा तो एक्स स्क्वायर का ग्राफ इधर होता है, तो ग्रेटर देन में आपको ऐसे लेना है और लेस देन में ये लेना है, तो ये पूरा एक दूसरे पर कंटिन्यूअस है। और यहाँ पर एक बार जीरो पे चेक कर लेना, तो मैंने जीरो पे चेक करके देख लिया है। तो इस तरीके से प्रत्येक बिंदु पर ये है जो आपका कंटिन्यूअस है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको उनचालीस नंबर में बताना है कि choose the correct prefix to complete the word in the given sentence. Uniform uniform in unfortunately all the work had to be done. तो यहाँ पर आपको बताना है कि क्या भरा जाएगा, तो ये आपको चूज करना चाहिए। इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ये आपका डी हो जाएगा। ऐसा लग रहा है कि डी होगा, लेकिन आप जो है देख लीजिएगा कौन सा होगा, ये मैं इसमें जो है आपका हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं हूँ। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो ये आपका जो है ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर सी गलत है चालीस नंबर सवाल का। चलिए इकतालीस की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो इकतालीस में पूछा गया बल की बीमीय समीकरण आपको बताना है, यानी कि आपका जो है फोर्स का डायमेंशन लिखना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है। M L T to the power minus two होता है फोर्स का डायमेंशन। तो आप इसको इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। फोर्स बराबर होता है मास गुना एक्सेलरेशन, तो मास का हो जाता है के जी, इसका एक्सेलरेशन का होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो के जी के एम लिखते हैं, और मीटर को एल लिखते हैं और टाइम को टी लिखते हैं, तो टी पर पावर माइनस टू है, तो M L T to the power minus two, इस तरीके से आपका जो है उसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो ये रहा आपका बयालीस नंबर सवाल, जिसमें पूछा गया है कि मौलिक अधिकार को, मौलिक अधिकार के प्रवर्तन के लिए पांचिका यानी रीट जारी कर की जा सकती है किसके द्वारा? तो आपका जो है सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के द्वारा जो है रीट जारी किया जा सकता है, जिसमें जो है आपका ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। सवाल नंबर पैंतीस, तो ब्रिटेन द्वारा चीन विजय की शुरुआत कब की गई थी? तो ब्रिटेन द्वारा चीन विजय की शुरुआत अफीम युद्ध से किया गया था। ऑप्शन नंबर बी तैंतालीस नंबर सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। यदि आपने तैंतालीस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी चूज किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। जब कोई वस्तु मुक्त रूप से पृथ्वी की ओर गिरती है तो उसकी कुल ऊर्जा क्या होती है? तो ये आपका जो है चौवालीस नंबर सवाल का नियत रहती है, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत से आपका जो है अगर कोई वस्तु ऊंचाई पर रहता है तो कुल एनर्जी जो है उसका, उसका स्थितिज ऊर्जा में रहता है, और जैसे गिरना शुरू होता है तो वही स्थितिज ऊर्जा जो है गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होने लगता है। तो स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का यदि सम निकालिएगा तो शुरू वाले एनर्जी के बराबर ही रहेगा। तो इस तरीके से कभी भी वो कुल ऊर्जा नहीं बदलता। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। पैंतालीस नंबर सवाल को देखते हैं। तो पैंतालीस नंबर सवाल है, चीन ने भारत के एलपीजी सुधार के समान अपने संरचनात्मक सुधार कब से शुरू की? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ अठहत्तर में जो है आपका शुरू किया था चीन जो है। तो पैंतालीस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर ए है। इस विषय पर एक भी अच्छी पुस्तक नहीं है, इसमें क्या अशुद्धियाँ हैं? तो इसमें आपको जो है देख लेना है कि क्या अशुद्धियाँ हैं, आप जो है करके देख लीजिएगा। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं, सैंतालीस नंबर। तो सैंतालीस नंबर सवाल का आंसर जो है आपका जो हो जाएगा डी। इसको कैसे निकालना है? तो ये आपका जो है चौवालीस का ये हो जाएगा छः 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 परसेंट दो बार बढ़ा है, तो यानी कि एक सौ छः बटे सौ एक बार हो जाएगा, फिर एक सौ छः बटे सौ। तो ये आप करिएगा इसको सॉल्यूशन, तो ये आपका जो हो जाएगा चौवालीस पॉइंट कुछ आएगा, तो ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो यदि आपने सैंतालीस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर डी चूज़ किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। ये सवाल ये था कि यदि मुद्रास्फीति छः प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से बदलती है तो चालीस रुपये की वस्तु की दो वर्ष के अंत में उसका क्या मूल्य रह जाएगा, इसके बारे में आपको बताना था।
तो इसका आंसर मैंने बता दिया आपको कि ऑप्शन नंबर डी है और निकालने का तरीका बता दिया, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं कि चालीस का छः बटे सौ एक बार निकाल लीजिए, फिर आपको जो है छः बटे सौ निकाल लीजिए, यानी कि और फिर इसको आप जो है ऐड कर सकते हैं। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। एक सौ छः, एक सौ छः, सॉरी, एक सौ छः और एक सौ छः का वैल्यू निकालना है, उसके बाद आपको जो है ऐड कर देना है इस तरीके से। तो चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है कि गन मेटल एलॉय में कौन-कौन से पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर इसका जो है आपका बी बिल्कुल सही जवाब है। इसमें ये कॉपर, एसएन और जिंक पाया जाता है गन मेटल में। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यदि आपने ऑप्शन नंबर बी 48 का चूज किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए हम लोग उनचास नंबर सवाल की ओर, ये रहा आपका उनचास नंबर सवाल, आर एम बर्ड और जेम्स थॉमस कौन सी भू राजस्व व्यवस्था से संबंधित है? तो इसका जो है आप ऑप्शन नंबर गूगल सर्च कर सकते हैं, इसको जो है मैं नहीं ढूंढ पाया हूँ अभी तक। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। जल्दी जल्दी में मैं इसको अभी नहीं ढूंढ पाया हूँ, तो आप जो है इसको सर्च कर सकते हैं। आप क्वेश्चन देख लीजिए एक बार, मैं एक बार और क्वेश्चन पढ़ सकता हूँ। आर एम बर्ड और जेम्स थॉमस कौन सी राजस्व व्यवस्था से संबंधित है? मतलब अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था, महलवाड़ी व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था, विशेष समझौता, इसमें से चारों में से किसी एक को सर्च कर लेना, आपको जो है मिल जाएगा। चलिए पचास नंबर सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो पचास नंबर सवाल में आपका जो है ये एक मैथ से रिलेटेड सवाल है जिसमें सांख्यिकी से है। तो इसमें जो है एक्स को, एक्स जो है माध्य को रिप्रेजेंट कर रहा है, एम जो है माध्यक को और जेड बहुलक को। तो इसका जो है ऑप्शन नंबर जो है आपका पचास नंबर का ये आपका जो हो जाएगा बी जो है बिल्कुल सही जवाब है। अब कैसे होता है, तो यहाँ पर हो जाता है तीन गुने माध्यक यानी तीन एम बराबर बहुलक यानी कि Z plus two into X, इस, इसको लिखा गया है चेंज करके, तो उसी को अगर इसको आप जो है इधर लेके आ जाइएगा तो तीन एम माइनस तीन एक्स लिख सकते हैं और एक एक्स घटाएं तो इधर एक्स जो, जोड़ देंगे, तो इस तरीके से आप कीजिएगा तीन कॉमन लेके, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यदि आपने पचास का चूज किया तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इक्यावन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। इक्यावन नंबर सवाल, यहाँ पर जो है वायुमंडल में ताप की समान पतन दर क्या है, यानी एक किलोमीटर जाने पर जो है कितना ताप घटता है, तो उसका आंसर है six point five, option number A यदि आपने इक्यावन का चूज किया तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो सवाल नंबर यहाँ पर है बावन, उन्नीस सौ उन्नीस बीस के दौरान दरभंगा राज्य में किसान आंदोलन का नेता कौन था? तो इसका आंसर है स्वामी सहजानंद। स्वामी सहजानंद जो है दरभंगा में किसान के नेता थे बिहार में। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तिरपन नंबर सवाल, तिरपन नंबर सवाल में आपका जो है एक वॉइस है जिसको आपको जो है पैसिव वॉइस में चेंज करना है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर yearly otherwise it can't being taken to the market. यहाँ पर आपका जो है ऑप्शन नंबर इसका जो है डी बिल्कुल सही जवाब है। डी यदि आपने चूज किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
आइए हम लोग अब फिफ्टी फोर नंबर सवाल की ओर बढ़ते हैं। चौवन नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के विषय में सही नहीं है? तो इसका जो है आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपका जो है नीति निर्देशक सिद्धांत को न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते हैं। बाकी सब आपका जो है सही है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। The term cuneiform शब्दावली का संबंध कहाँ से है? तो क्यूनिफॉर्म शब्दावली का संबंध जो आपका मेसोपोटामिया के लेख से है। यदि आपने ऑप्शन नंबर सी चूज किया है इस सवाल का तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। भारत की विदेश नीति आधारित है, तो ये जो है आपको खुद से सर्च कर लेना है। इसको मैं जो है अभी खोज नहीं पाया हूँ कि भारत की विदेश नीति किस चीज़ पर आधारित है। तो ये ऑप्शन मैं बता देता हूँ कि गुट निरपेक्ष की नीति पर, अलगवाद की नीति पर, विश्व पर प्रभुत्व की नीति पर और हस्तक्षेप की नीति पर। इसमें जो है चारों में से, और ये आपका जो है सवाल रहा। आप सवाल भी देख लीजिए और आप जो है गूगल सर्च करके इसका आंसर निकाल सकते हैं। यदि आपको आंसर मिल जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, बाकी लोग जो भी वीडियो देखेंगे उनको दिक्कत नहीं होगी। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल है, स्पिन जेनी की खोज किसने की? तो स्पिनिंग जेनिंग की खोज जो है आपका जेम्स हारग्रीव्स ने की थी। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है बिल्कुल सही जवाब है, जेम्स हारग्रीव्स, हारग्रीव्स ये आपका जो है आंसर है आ, सवाल नंबर संतावन का। अब सवाल नंबर अंठावन देख लेते हैं। तो सवाल नंबर अंठावन है कि E T E D T A is a ligand. E D T A किसका लिगेंड है? तो इसका जो है आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी हेक्साडेंटेन डेंटेट। यदि आपने हेक्साडेंटेट मारा है अंठावन नंबर सवाल का तो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए उनसठ नंबर सवाल पे आते हैं। तो मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर आप लोग को पता होगा कि राजस्थान में। उनसठ नंबर सवाल का जवाब है ऑप्शन नंबर सी। यदि आपने ऑप्शन नंबर सी चूज किया है तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। मंदार पर्वत बिहार के किस जिले में है? तो मंदार पर्वत आपका बिहार के भागलपुर जिले में स्थित है। आपको पता होगा मंदार पर्वत बिहार के भागलपुर जिले में स्थित है। यदि तो यदि आपने साठ नंबर सवाल का सी चीज चूज किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बस बढ़ते हैं। तो इकसठ में निम्नलिखित में से ट्रांजिस्टर का कौन सा भाग अल्प अप अपमिश्रित रहती है? तो आपका आंसर है आधार। आधार जो है ट्रांजिस्टर का अल्प अपमिश्रित रहती है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। सवाल नंबर बासठ, ये रहा आपके स्क्रीन पे सवाल नंबर बासठ। तो सवाल नंबर बासठ है कि पाइप ए एक खाली टैंक को आठ घंटे में भर सकता है और पाइप बी एक पूरे एक पूरे भरे हुए टैंक को बारह घंटे में खाली कर सकते हैं। यानी ए द्वारा वर्क कितना है आठ और बी का है बारह, कुल काम अगर ले लेते हैं चौबीस, दोनों का एलसीएम तो ये हो जाएगा बारह। तो ये एक घंटा में तीन भरता है, दो खाली करता है, तो दोनों को एक साथ चालू कर देंगे तो एक भरेगा, तो यानी कि चौबीस भरने में आपका जो है चौबीस घंटा लग जाएगा। तो यदि आपने ऑप्शन नंबर बी इसका चूज़ किया है तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। किसी बात को अत्यधिक बढ़ाकर कहना वाक्यांश के लिए सही शब्द, यानी कि आपका जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये बहुत शब्दों के लिए एक शब्द, इसका आंसर है अतिशयोक्ति, इसको कहा जाता है। तो यदि आपने तिरसठ का ऑप्शन नंबर बी चूज किया है तो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। मयूरभंज खनिज क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो मयूरभंज खनिज क्षेत्र आपको पता होगा कि आपका जो है झारखंड में स्थित है। यदि आपने झारखंड चूज किया है चौंसठ नंबर सवाल का डी, तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए पैंसठ की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
तो सवाल नंबर पैंसठ है, श्वेत प्रकाश की एक किरण कांच के प्रिज्म पर आपतित होती है, वह प्रकाश वर्ण जो कांच के प्रिज्म से गुजरने पर अधिकतम विचलित होती है, तो आपका आंसर है सबसे ज़्यादा जो विचलित होती है वो आपका जो है बैगनी नीले कलर की होती है। अब नीले कलर की होती है तो सबसे ज़्यादा विचलन जो होता है नीले कलर का होता है। तो चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपका सवाल नंबर छियासठ, कार्बन सी सिक्सटी के एक अणु में कितने षटकोण, यानी आपका जो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के बारे में पूछा जा रहा है, जिसमें आपका जो बीस षटकोणीय बारह पंचकोणीय होता है। छियासठ नंबर सवाल का यदि आपने ऑप्शन नंबर ए चूज किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल है, दो कार एक स्थान से एक ही समय में एक ही दिशा में क्रमशः सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और सात किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है, तो छः घंटे बाद उन दोनों के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं एक सत्तर के स्पीड से जा रहा है, एक साठ के स्पीड से जा रहा है, तो हर घंटे ये वाला जो है दस किलोमीटर ज़्यादा तय करती है, तो छः घंटे में पूछा जा रहा है यानी साठ किलोमीटर एक दूसरे से आगे पीछे हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर सी यदि आपने इसका चूज़ किया है तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। करा which of the following statement is, अच्छा हिंदी में पढ़ देता हूँ। निम्न में से कौन सा कथन भारतीय संविधान के प्रस्तावना के संबंध में नहीं है? यह न्यायविद है, प्रस्तावना नहीं व्यवस्थापिक की शक्तियों का स्रोत है और नहीं इसका जो है, तो इसमें आपको जो है चूज करना है कि कौन जो है संविधान के प्रस्तावना के लिए क्या सही नहीं है। तो इसमें थोड़ा हमको डाउट है, आप जो है इसको देख सकते हैं, चेक कर लीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन नंबर सही है। मेरे हिसाब से इसका जो है आपका आंसर ए होना चाहिए। तो यदि आपने ए चूज़ किया है, आप जो है खुद से भी इसको एक बार देख लीजिएगा। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल जो है सवाल नंबर कितना था ये देख लेते हैं। सवाल नंबर 68 था, अब हम लोग 69 की ओर चल। तो ये रहा आपका सवाल नंबर 69, हिंद महासागर में अमेरिका नौसेना अड्डा कहाँ है? तो यह आपका जो है इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। यदि आपने ऑप्शन नंबर सी चूज़ किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, choose the appropriate modal and fit in the blank, the train arrive so soon. यहाँ पूछा जा रहा है कि ट्रेन जो है जल्द ही आने वाली है, तो यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है, संभावना व्यक्त व्यक्त किया जा रहा है। तो यहाँ पर पूछ सकते हैं should should the train arrive so soon, पूछा जा रहा है कि क्या ट्रेन जो है जल्द ही आने वाली है। तो यहाँ पर इस तरीके से शुड यदि चूज़ किया आप सत्तर का बी, तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। बाजार मांग बाजार मांग वक्र होता है, तो इस, इसका जो है आप जो है सर्च कर लीजिएगा, इसका जो है आंसर मैं नहीं ढूंढ पाया हूँ, तो यदि आप ढूंढ सकते हैं तो ढूंढ लीजिएगा और जो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ताकि जो है अन्य स्टूडेंट को वीडियो देखते समय ढूंढना ना पड़े और वो आसानी से कमेंट बॉक्स में देख लें। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। सवाल नंबर इकहत्तर को आपको ढूंढना है, मार्केट डिमांड कर्व is.
सवाल नंबर बहत्तर पे आते हैं तो सवाल नंबर बहत्तर आप देख सकते हैं, sine theta plus cos theta बराबर आपका जो पी दिया हुआ है, sec theta plus cosec theta बराबर क्यू, तो यहाँ से आप वैल्यू पुट करिएगा तो यहाँ से sec theta plus cosec theta और sine theta plus cos theta का स्क्वायर करिएगा तो ये आपका हो जाएगा one plus two sine theta into cos theta. तब वन से वन, ये देखिए ये वन है और ये वन कट जाएगा तो यहाँ से पी स्क्वायर खाली बच जाएगा two sine theta into cos theta, तो उससे मल्टीप्लीकेशन होगा तो टू इंटू पी इसका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यदि आपने चूज किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है, टू पी इसका आंसर होगा बहत्तर नंबर सवाल का। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं और इसके बाद जो है आपका बाकी बचा हुआ सवाल कर लेते हैं। तो निम्नलिखित नदी में से कौन सी नदी अफ्रीका महाद्वीप में नहीं है? तो इसका आंसर है आपका जो दोस्तों हडसन, हडसन आपका कनाडा में है। यदि आपने option number B Hudson choose किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है कि निम्नलिखित नदी में से कौन सी नदी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है, तो हडसन इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। रॉकेट किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट जो है आपका दोस्तों रेखीय संवेग के संरक्षण पे आपका जो है काम करता है। तो यदि आपने इसका ऑप्शन नंबर सी चूज़ किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है आपका दोस्तों, निम्न में से कौन सा एक रूपांतरित तना है? तो इसका आंसर आप जो है, तो इसका आंसर आप देख लीजिएगा कौन सा है। मेरे हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए आपका गाजर। यदि ये सही नहीं है तो आप जो है देख लीजिएगा, सर्च करके ढूंढ लीजिएगा। इसका जो है मैं एग्जैक्ट कंफर्म नहीं बता रहा हूँ। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। मिश्रित वाक्य का अंग्रेजी रूपांतरण, यानी इस वाक्य का जो इंग्लिश में करना है, जो व्यक्ति परिश्रमी होता है उसे सफलता मिलती है। The person who is diligent gets success आपका जो है आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा सी, ऑप्शन नंबर सी यदि आपने चूज़ किया है छिहत्तर का तो बिल्कुल सही जवाब है। इसका इंग्लिश हो जाएगा जो व्यक्ति परिश्रमी होते हैं उसे सफलता मिलती है। The person who is diligent gets success इसका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चलिए सतहत्तर नंबर सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो सतहत्तर नंबर आपका सवाल है कि भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में शामिल नहीं है, तो आपका जो है हड़ताल करने का अधिकार शामिल नहीं है। आप जो है ये आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो यदि आपने ऑप्शन नंबर ए चूज़ किया तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। अगला सवाल है कि आपका जो है उत्पादन संभावना वक्र का ढाल कहलाता है, तो M R T X Y यदि आपने अठहत्तर नंबर सवाल का ए चूज़ किया है, उत्पादन संभावना वक्र का ढाल कहलाता है M R T X Y, तो यदि आपने ए चूज़ किया तो आपका जो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। चाँद का मुंह टेढ़ा है कृति के लेखक कौन है? तो इसका आंसर है आपका मुक्तिबोध। उनासी का जो है आपने सी चूज़ किया है। चाँद का मुंह टेढ़ा का कौन लेखक है? मुक्तिबोध। तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संधि यूरोप में साम्यवाद को रोकने के लिए था? तो आपका जो है बरसाय की संधि, बरसाय पैक्ट। यदि आपने अस्सी का ऑप्शन नंबर डी चूज़ किया तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इक्यासी की ओर बढ़ते हैं।
इक्यासी में निम्नलिखित में से कौन सा एक कारक पृथ्वी की सतह पर तापमान के वितरण को प्रभावित नहीं करता है? तो आपका आंसर है भूकंप। ये आपका जो है पृथ्वी के सतह पर ताप के जो है वितरण को प्रभावित नहीं करता है। तो इक्यासी नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर डी सही है, भूकंप। तो यदि आपने ये चूज किया तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल है, यह कथन किसका है कि प्राकृतिक अवस्था में जीवन एकाकी, दरिद्र, अपवित्र, असभ्य और क्षणिक था? इसका जो है आप जो है आंसर ढूंढ लीजिएगा, इसको जो है मैं अभी तक नहीं ढूंढ पाया हूँ। तो बेरासी नंबर सवाल आपको ढूंढ लेना है। यह कथन किसका है कि प्राकृतिक अवस्था में जीवन एकाकिक, एकांकिक, दरिद्र, अपवित्रता और असभ्य क्षणिक था? तो इसको जो है आपको ढूंढ लेना है बेरासी नंबर सवाल का और कमेंट कर देना है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, a man whose wife is dead, तो इसको जो है इसका आंसर है विडोभर, उसको विडोभर कहा जाता है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। उन तत्वों को समूह को छांटिए जो सिर्फ धातु हैं, तो इसमें जो है आपका आ, आ, सिर्फ धातु ये आपका रह गया, ये पूरा धातु है। यदि आपने इसको टिक किया है तो आपका जो है बिल्कुल सही जवाब है B E C A S R और N A. Option number D जो है चौरासी का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चौरासी का ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? डी। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, मैं पचासी से सौ तक आपको जो है थर्ड पार्ट में करवा दूंगा। तो यदि आप ये इतना तक मिला लीजिए, तब तक मैं जो है आपका इस बाकी सबका सॉल्यूशन करके आपको जो है थर्ड पार्ट में करा दूंगा। इसका मैं अभी तक सॉल्यूशन नहीं कर पाया हूँ। सिर्फ पचासी का साम्यवाद जिस सिद्धांत से संबंधित वो आपका जैन धर्म है, पचासी नंबर सवाल का। छियासी नंबर सवाल, बे, बेल पत्ती में बिंदु कित पैटर्न की संख्या कितनी है? तो इसका जो है सिक्सटी थ्री है। ये दोनों को मैं करा दे दिया हूँ, बाकी बचे हुए को जो मैं आपको थर्ड पार्ट में करवा दूंगा, क्योंकि बाकी का जो है अभी मैं सॉल्यूशन नहीं किया हूँ। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।